दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, WhatsApp एक बहुत ही ज़्यादा इमर्जिंग या फिर कह लें ग्रोइंग चैटिंग ऐप है या फिर मैसेजिंग ऐप है, जिसके थ्रू आप लोग लोगों के साथ कनेक्ट होते हो, अपने कोलीग्स, क्लासमेट्स या फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, सबके साथ, आप अपने बिजनेस पार्टनर तक के साथ आप लोग WhatsApp के थ्रू कनेक्ट हैं। आप WhatsApp के थ्रू ही अपना अगर बिजनेस है तो वो काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो अपना बिजनेस जो है WhatsApp के थ्रू रन कर रहे हैं। ऐसे में वो लोग काफ़ी सारा डाटा जो है वो आपस में Share करते हैं, आपस में ट्रांसफ़र करते हैं। अगर कोई फाइल जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, 1-1 GB तक की फ़ाइल है, तो ऐसे में उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है अगर वो WhatsApp के थ्रू जो अपनी फाइल्स या फिर डाटा जो है वो ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहे हैं। तो यार आज की वीडियो का टॉपिक हमारा यही है कि आप लोग अपनी WhatsApp के थ्रू आप जो ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो आप लोग 1 GB से ऊपर का जो डाटा है वो कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या फिर 1 GB तक का जो डाटा है, काफ़ी हैवी फाइल्स होती हैं, वो आप लोग कैसे WhatsApp के थ्रू ट्रांसफ़र कर पाएंगे, इस वीडियो में हम जानेंगे। तो यार आपका बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel technobasics पर। तो मैं अनुज चौरसिया आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel पर। आगे बढ़ने से पहले अपनी तरफ से एक Subscribe जरूर कर देना, और अगर वीडियो आपको अच्छी और नॉलेजेबल लगती है तो प्लीज़ एक लाइक Share कमेंट अपनी तरफ से कर देना। बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पर, वहाँ पर दिखाऊंगा मैं कि आप लोग ये सारा जो डाटा ट्रांसफ़र करना है आपको WhatsApp के थ्रू, वो आप एक ऐप के थ्रू कर सकते हैं। उस ऐप का नाम है whatstools। उस ऐप के बारे में आज हम जानेंगे कि आप लोग कैसे इस ऐप को जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए हम जल्दी से चल लेते हैं अब अपने अपने मोबाइल की स्क्रीन की तरफ।
अब जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, अब हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ चुके हैं। आप लोगों को क्या करना है, लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा WhatsApp टूल का, आप वहां से ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप नहीं करना चाहते हैं वहां से, तो आप लोग सिंपली से play store में आ जाइए और यहाँ पर आकर आप सर्च कर लीजिए WhatsApp टूल। जैसा कि देख सकते हैं आप, मैंने कर रखा है, मैं फिर भी करके दिखा देता हूँ। WhatsApp टूल आपको नीचे ही दिख जाएगा सबसे पहले नंबर पर। आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने डाउनलोड कर लिया है। जैसे ही आप इसको डाउनलोड कर लेंगे, आपको सिंपली से इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये जितना भी कुछ बताएगा वो सब आपने स्किप कर लेना है। जैसे ही आप स्किप करेंगे, गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर लीजिए। गेट स्टार्टेड पर क्लिक करते ही आपसे ये कुछ परमिशंस मांगेगा, इनको अलाउ कर दीजिए। अब वो बोल रहा है कि आप अपनी गूगल ड्राइव के साथ यहाँ पर कनेक्ट हो जाइए। तो आपको क्या करना है, सिंपली से यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब मैं यहाँ पर अपनी गूगल ड्राइव के साथ जो है यहाँ पर कनेक्ट हो जाऊँगा बड़ी आसानी से। कोई भी इसमें दिक्कत आपको नहीं आएगी, बस आपको अलाउ कर देना और आप इसके थ्रू जो है वो कनेक्ट हो जाएंगे। मेरा शायद नेट स्लो इसलिए टाइम लग रहा है।
तो आप देख सकते हैं बड़ी ही आसानी से जो है वो ऐप जो है वो कनेक्ट हो गया है। ये ऐप में जाएंगे तो यहाँ पर आपने करना है सेंड फाइल। आपने क्या करना है, कोई भी वीडियो फाइल, मैं आपको अभी एक PDF send करके दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर लेता हूँ। मेरे पास जितने भी डॉक्यूमेंट पड़े हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। कोई भी एक डॉक्यूमेंट जो है वो मैं आपको Share करके दिखा देता हूँ। अब मैं इसको Share कर देता हूँ, सॉरी फिर से मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया, कोई भी चलिए तो चलो ऐड आ गई। अब मैं आपको ऐड स्किप करके बता देता हूँ। फिर से जाइए आप लोग यहाँ पर डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे, कोई भी डॉक्यूमेंट क्लिक कर लीजिए। फिर उसके बाद आप चले जाइए Share पे। जैसे ही Share पे क्लिक करेंगे यहाँ WhatsApp का ऑप्शन आ जाएगा, आप WhatsApp पे चले जाएंगे। आपको क्या करना है, बस सिंपली से जिसको भी सेंड करना है आप उसका नाम लिख दीजिए। नाम लिखते ही आप उसको सेंड कर देंगे और यहाँ पर क्या है, आपको ये जो लिंक है वो सेंड हो जाएगा। जैसे ही आपको ये लिंक सेंड होता है, आपको क्या करना है, इस लिंक पे क्लिक करना है। या अगर आपके पास ऐप है तो आप उस ऐप में खोल सकते हैं, नहीं तो आप ये क्रोम पे जाके खोल सकते हैं। मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ क्रोम पे कि आपको कैसा सा इंटरफेस जो है वो देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको ये इंटरफेस देखने को मिल गया। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट दिख जाएगा और यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख जाएगा। आप जैसे ही डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये अपने आप डाउनलोडिंग करना शुरू कर देगा। ये देखिए मेरे से परमिशन मांग रहा है डाउनलोड करने की, मैं अलाउ कर देता हूँ इसे। अब आप देख सकते हैं अनुज ग्रुप वही वाला डॉक्यूमेंट जो था मैंने अपलोड की, वहाँ पर सेंड किया था अपने दोस्त को, वो ऐसे इस तरह से अपने उस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर सकता है बड़ी ही आसानी से। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा डॉक्यूमेंट जो है वो डाउनलोड हो गया है। मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये जो है डॉक्यूमेंट आप इस तरह से Share कर सकते हैं। आप इसके थ्रू अपनी 1-1 GB तक की जो फाइल्स होती हैं, बड़ी बड़ी फाइल्स होती हैं, उनको भी बड़ी ही आसानी से Share कर सकते हैं।
सो I hope दोस्तों आपको इस वीडियो में पता चल गया होगा कि आप लोग कैसे WhatsApp tool app का इस्तेमाल करके अपना जो डाटा है, काफ़ी बड़ी हैवी फाइल्स हैं, उसको कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। इसमें कुछ नहीं होता है, बस आपको अपने जीमेल के साथ आपको लॉगिन करना होता है उस ऐप में और आप बड़ी आसानी से डाटा जो है वो ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी नॉलेजेबल लगती है तो प्लीज़ यार अपनी तरफ से एक लाइक Share कमेंट ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ Share करना, क्योंकि मुझे पता है ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है WhatsApp की कि वो ज़्यादा से बड़ी फाइल जो है वो अपने आप से Share नहीं कर पाता है। इसके लिए आपको जो ऐप यूज़ करना पड़ता है उस ऐप के बारे में हमने इस वीडियो में आपको समझा ही दिया है। तो अपनी तरफ से एक लाइक Share कमेंट ज़रूर करना, वीडियो को Share कर देना, चैनल को Subscribe कर लेना। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।